हेलो व्यूअर्स और महान लोगों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ हैं, मस्त हैं, व्यस्त हैं, अपने पैसे का ख्याल रख रहे होंगे और अपने ख्याल का भी ख्याल रख रहे होंगे। स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। मैं आशुतोष अस्थाना आप लोगों को आपके अपने चैनल asthana trading skool में स्वागत करता हूं। और my dear, आप लोगों ने कहा था तो इसलिए मैंने टेलीग्राम चैनल बना दिया, व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया, यूट्यूब पर भी आने लग गए, क्योंकि मैं पहले ज़्यादातर कॉलेजेस में सेमिनार्स के थ्रू ही लोगों से इंटरेक्ट करता था, लेकिन मेरे जितने भी स्टूडेंट्स थे उन्होंने कहा कि मुझे यूट्यूब पर होना चाहिए, तो मैं हो गया। अब आप लोग मुझे सजेस्ट करिए कि कैसे और चीज़ें को बेहतर किया जा सकता है, और सब्सक्राइब करने का इच्छा हो, क्वालिटी कंटेंट हो तो आप कर लीजिएगा। लेकिन अगर पूरी तरीके से स्टॉक मार्केट के अच्छे तैराक बनना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, डेप्थ में नॉलेज लेना चाहते हैं, तो Asthana trading school play store से जाकर के डाउनलोड करिए, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा हुआ है, जो आपको यूजफुल लगे, ऐप पे अच्छा लगे तो ऐप पर आ जाइए, यूट्यूब पर है तो आप हैं ही हैं, टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाएंगे तो टेलीग्राम चैनल भी आपके पास है। जो जो आपने मुझे सजेशन दिया मैं करता। अब इस सीरीज में हम लोग बात कर रहे हैं स्टॉक के हेल्थ चेकअप की। ये सीरीज क्या है, ये सीरीज यूनिक क्यों है और इसमें हम लोग करने क्या वाले हैं? तो इससे पीछे वाली सीरीज में जितने लोगों ने पढ़ा होगा वो सब जानते होंगे कि हम लोग एक स्टॉक्स का हेल्थ चेकअप करने जा रहे हैं। स्टॉक हेल्थ चेकअप का मतलब क्या हुआ कि भैया आपके पोर्टफोलियो में अगर आपने किसी वजह से कोई स्टॉक्स ले लिया है तो उसका वजह क्या है, उसको और ज्यादा दिन तक रखने का, नहीं रखने का, अभी निकल जाने का या बहुत समय तक रखने का, तो स्टॉक से रिलेटेड उनकी हेल्थ चेकअप हम लोग कर रहे हैं। तो नीचे अगर किसी व्यक्ति को पर्सनली अगर चाहिए कि सर इस स्टॉक्स के बारे में प्लीज थोड़ा सा बताइए, तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता दीजिए, मैं आप लोगों को पर्टिकुलर उस पर वीडियो बना करके दे दूंगा। ठीक है, तो स्टॉक्स के हेल्थ चेकअप पे जितने मेरे न्यू व्यूअर्स हैं वो समझ लें कि हम लोग तीन तरीके के स्टॉक्स के बारे में बात कर रहे हैं। पहला पेनी स्टॉक्स। पेनी स्टॉक्स जहां पर बहुत अच्छा होता है इन्वेस्टमेंट के लिए क्योंकि सस्ता होता है, उतना ही आप लोगों के लिए जानलेवा और जोखिम से भी भरा होता है। लेकिन आजकल ट्रेंड चल रहा है कि 100 रुपए में करोड़पति कैसे बने, 500 रुपए लगा करके करोड़ों रुपए कैसे कमाएं, 15 मिनट में संपूर्ण। तो भैया मैं आपको पहले बताता हूँ, इस तरीके के एटीट्यूड पर मैं बिल्कुल बिलीव नहीं करता। मेरे को समय चाहिए, मैं अपने स्टूडेंट्स पर समय देता हूँ, मुझे क्वालिटी कंटेंट पसंद है, हैंड होल्डिंग करना पसंद है, छोटे शब्दों में ज़्यादा चीज़ें समझाना पसंद है। लेकिन मैं आपसे फिर कह रहा हूँ कि मैनिपुलेशन के गेम से, टिप सेलिंग के गेम से बचिए। पैसा आपका है, समझदारी आपको बनानी है। सबसे इंपॉर्टेंटली आपको क्या काम करना है, अपने एजुकेशन पे खर्च करना है। तो हम यहाँ पे जिस पेनी स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे वो 200% रिसर्च के साथ होगा। रिसर्च के साथ साथ हम आपको सजेस्ट भी कर रहे होंगे एजुकेशनली पर्पस से कि इस पेनी स्टॉक्स में कैसे इसका मॉड्यूल अच्छा है, कैसे कंपनी का फंडामेंटल अच्छा है। ये नहीं कि आपने छोटे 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 टर्म्स देखे कि कंपनी में ये अच्छा है, कंपनी में अच्छा है। मैं आपसे कह रहा हूँ ओवरव्यू ले रहे हैं वो तो अच्छा है, लेकिन डेप्थ में नॉलेज लिए बगैर किसी चीज़ का डिसीजन लेना गलत है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बिना मिले डिसीजन लेना गलत है। मैं इसके सख्त खिलाफ हूँ और मैं आप सबको बोलता हूँ सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ पर काम करिए, एजुकेशन पर काम करिए और लर्निंग्स पर काम करिए। पहले किसी चीज को सीखिए फिर एक बार इंप्लीमेंट करिए। Is it fine? दूसरे नंबर पे हम लोग मिड कैप कंपनियों के बारे में बात करेंगे। मिड कैप कंपनियों में भी आप इन्वेस्ट इसलिए करें क्योंकि मिड कैप कंपनियां अपने आप को सिद्ध कर चुकी होती हैं कि वो अच्छा काम कर रही हैं, उनका फ्यूचर में ये गोल है, उनके प्रमोटर्स इस तरीके से विजनरी हैं और कंपनी का एक ट्रैक रिकॉर्ड है, एक हिस्ट्री है। तो यहाँ पर मिड कैप कंपनी में भी इन्वेस्टमेंट करना पेनी स्टॉक्स और लार्ज कैप कंपनियों के मुकाबले ज़्यादा अच्छा होता है और जितने रिटेलर्स हैं वो ज़्यादातर इसमें और इसमें ही अपने आप को बना करके चलते हैं, ठीक है। और तीसरे नंबर पे जो आपका है वो लार्ज कैप कंपनियां हैं। लार्ज कैप कंपनियां एक समय पे यह भी मिड कैप कंपनी थी, एक समय पर यह भी पेनी स्टॉक्स था, ठीक है। जैसे बजाज फाइनेंस का एग्जांपल ले लीजिए, MRF देख लीजिए, इन्फोसिस देख लीजिए, L&T देख लीजिए, TCS देख लीजिए, विप्रो देख लीजिए, there are number of companies, ठीक है। तो अभी आप पेनी स्टॉक्स गलत नहीं होता, उसमें मैनिपुलेशन बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। उस पर मैं पूरी पूरी केस स्टडी बताऊंगा क्योंकि मेरे को बहुत लोगों ने इस चीज़ को लेकर सजेस्ट किया है कि सर पेनी स्टॉक्स, तो पेनी स्टॉक्स की मैं पूरी केस स्टडीज बनाऊंगा कि कहां पे किस पेनी स्टॉक्स को मैनिपुलेट करके इस तरीके से हाइप क्रिएट करके हमारे बहुत सारे रिटेलर्स का पैसा वहां पे खराब हुआ। लेकिन पेनी स्टॉक्स गलत नहीं होता है, मेरा सिर्फ कहने का अर्थ है कि वहां पर रिसर्च और फंडामेंटल और दूरदृष्टिता को देखना बहुत बड़ा लर्निंग्स होता है, तो वहां पर लर्निंग्स पर काम करिए। मिड कैप कंपनी में थोड़ा कम रिसर्च की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि ये कंपनी ट्रैक रिकॉर्ड होता है इसके पास और एक हिस्ट्री होती है इसके पास, एक विजनरी स्केल होता है और आपके सामने पूरा मार्केट में एग्जिस्ट कर रही होती है, तो इसको समझना आसान होता है, ठीक है। और बाकी लार्ज कैप कंपनियों को हम कवर करते हुए चलेंगे। हेल्थ चेकअप वाली दुनिया में हम लोग जो काम कर रहे हैं उसके एक कदम आगे बढ़ते हैं। आज मिड कैप कंपनी का जो दूसरा सीरीज लेकर आए हुए हैं, इसमें थोड़ा सा समझिए कि क्या चीज आपके लिए कंपनी करके दे रही है, क्यों इसको मैंने सेलेक्ट किया है। तो उस सिलेक्शंस के पीछे का सबसे बड़ा रोल है कि मार्केट देखो, ये भी आपकी लाख करोड़ में है, तो यहां से ये भी आपके लिए बहुत ही बेहतर काम कर रही है। करंट प्राइस देखिए इसकी 346 रुपए चल रही है, ठीक है। और लो देखिए इसने 182 रुपए दिया था।
ठीक है। तब आप इसको जाकर के देखिए कि 182 रुपए की चीज आज आपको 346 रुपए में, 346 रुपए, 362 रुपए। मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि डेली ट्रेड हो रहा होता है, डेली ट्रेड में कभी मार्केट 10 रुपए 5 रुपए नीचे होती है, कभी 10-5 रुपए कम होती है। मार्केट में अभी जा करके रिसेंटली आप देखिएगा कि कितने में चल रही है। मैं लो और हाई की बात कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे बुक वैल्यू इसका ठीक है, स्टॉक की पीई रेशियो भी ठीक है, बाकी ROA ROE मैंने आपको बताया था, फेस वैल्यू वगैरह सारी चीज़ों को लेके जितने भी टर्म्स हैं वो धीरे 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 मैं आप लोगों को एक एक करके पूरी बेहतर नॉलेज दूंगा। लेकिन अभी हमारा मेन पर्पस था कि मार्केट की करंट वैल्यूएशन को बताना, अच्छा काम कर रही है, मार्केट की करंट प्राइस को बताना और उसका हाई और लो बताना, इस साल में उसने कैसे परफॉर्म किया और कैसे आप लोगों को जेब को बेहतर तरीके से भर दिया, ठीक है। तो इसको आप लोग समझ लीजिए। और साथ ही साथ मैंने आप सब लोग को बताया कि देखिए डिपेंडेंसी ठीक है, मैं आप लोग को स्क्रीनशॉट लेकर आया, मैं आप लोगों के लिए डेटा को कलेक्ट करके लाया, आपको डिस्प्ले कर दिया, क्योंकि मेरे को पता है कि अटेंशन आपका खराब नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने ओवरव्यू थोड़ा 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 हर चीज़ का दे दिया। लेकिन मैंने कहा my dear किसी चीज़ का रिसर्च करिए, nse.com पर जाइए, nseindia.com पर जाइए, वहाँ पर इस पूरी कंपनी को रिसर्च करिए, एक एक क्वार्टरली रिजल्ट देखिए, फाइनल रिजल्ट देखिए, इससे पीछे का 3 साल 5 साल का देखिए, कैसे डिविडेंड में इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन किया उसको देखिए, कंपनी का सेल्स देखिए, कंपनी का मतलब सारा कुछ, जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज इकट्ठा कर पाएंगे वो आपके पैसे को और वही मल्टीप्लाई कर पाएगा और आपके रिस्क को मिनिमम से मिनिमम मिनिमाइज कर पाएगा। Screener.com भी बहुत अच्छा है, आप screener.com पे आप जा करके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। CNBC पर भी आप अपने आप को जा करके, सॉरी CNBC पे भी आप जा करके अपने आप को देख सकते हैं, यहाँ पर भी आप चीज़ों को कलेक्ट कर लीजिए। आप मनी कंट्रोल पर भी जा करके चीज़ों को देख सकते हैं, तो मनी कंट्रोल पर भी जा करके सारी चीज़ों को, और there are number of website, सारी वेबसाइट्स हैं, लेकिन जो मुख्यतः वेबसाइट्स जो आपको अच्छी नॉलेज दे रही हैं, the times of में भी जा सकते हैं, इकोनॉमिक टाइम्स में भी जा सकते हैं, तो ऐसे बहुत सारे हैं। लेकिन मैंने आपको रफली रफली बता दिया कि आप यहाँ से जा करके भी एक अच्छा रिजल्ट्स, एक अच्छे रिसर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखिए। और बाकी मैं इससे जुड़े हुए जो अच्छी वेबसाइट्स हैं उसकी पूरी पूरी क्लास भी पढ़ाऊंगा कि उस वेबसाइट को कैसे बेहतर तरीके से रिजल्ट्स ढूंढे जाते हैं, क्योंकि वेबसाइट पर जाना, रैंडमली सर्विंग करना, ये कोई सही नहीं है, ठीक है। ज़्यादा अच्छा क्या है उसकी पूरी नॉलेज लेना, उसके पीछे अपना समय इन्वेस्ट करना। तो हम लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं भैया, क्यों मैंने इसको पिक किया, तो इसको पिक करने का रिजल्ट चार्ट्स आपके सामने है, आप भी देख सकते हैं कि इसको मैंने क्यों पिक किया। कि देखो भैया ये एक साल का लगा हुआ है, ठीक है, एक साल अप्रैल 2023 के सेशन में देखिए कि मार्केट कहां पर स्टैंड कर रही थी, ठीक है, 200 रुपए पर, ठीक है। फिर उसके बाद इतनी दूर तक मार्केट साइडवेज रहती है, फिर मार्केट ने आपको एक अच्छा, फिर 240 रुपए, फिर मार्केट थोड़ी देर के लिए साइडवेज रहती है, फिर मार्केट एक मोमेंटम देती है, फिर मार्केट आपको 260 280 रुपए के बीच में ट्रेड करते हुए दिखाई देती है।
सितंबर 2023 के बीच में, ठीक है। फिर उसके बाद यहां से फिर मार्केट साइडवेज थोड़ा सा लो, फिर 240 पे, फिर यहां से मार्केट अचानक से मूव करती है और आपको 320 रुपए पर, तब मेरा रुझान यहां पर आप लोग के साथ इकट्ठा हो जाता है कि देखो भैया यहां से मार्केट ने अचानक से एक बेहतर मोमेंटम दिया और 320, फिर मार्केट साइडवेज पर रह गई, ठीक है। फिर मार्केट साइडवेज हो गई, 320 रुपए पर कर रहे, 320 रुपए के बाद फिर इसने अपने आप को ब्रेक दिया और 340 342 रुपए पर इस वक्त ट्रेड कर रही है, ठीक है। अब देखिए इसका सफर 180 रुपए से शुरू होता है और 342 रुपए तक चल रहा है। इसका लेवल अलग ही लेवल पर है भाई, ठीक है। अब इसमें जितने लोग मान लीजिए लमसम पैसा एक बार में इकट्ठा नहीं कर सकते, मान लीजिए अगर आपको इसमें 1000 शेयर लेना है तो भाई कहीं ना कहीं 3,42,000 रुपए का आपका इसमें इन्वेस्ट हो जाएगा। मान लीजिए किसी वजह से मेरे व्यूवर्स के पास इतना पैसा नहीं है, ठीक, तो भैया इसमें SIP करने में क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। इसमें SIP के मोड से भी आप अपना करते रहो, क्योंकि आज कोई चीज 342 की है, कल मान लीजिए ये 2200 रुपए की हो जाएगी, तब तो आपके लिए ये लार्ज कैप में चली जाएगी, फिर आप क्या करेंगे ना, कब कब ना 9 मन तेल होगी ना कब राधा नाचने को तैयार होगी। तो इसलिए मैंने आप लोगों को क्या कहा कि इसमें SIP भी करिए। जितने लोगों को SIP कैसे इसमें किया जाता है, इक्विटी में SIP में क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, अगर थोड़ी भी आप लोगों को समस्या आ रही है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में asthana trading skool का ऐप का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है my dear, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए। उसमें एक सेक्शन है SIP mutual fund का, ठीक, वहां पर पूरा मैंने SIP की क्लास को पढ़ाया है कि कैसे इक्विटी में ट्रेड करते हैं, कैसे म्यूचुअल फंड में ट्रेड करते हैं, किन बातों का ध्यान रखते हैं। अगर आप में से किसी को भी लगता है कि सीरियस एजुकेशन के लिए, तो वहां पर जाइए, वहां पे मैंने पूरा पूरा आपको क्लासेस दे रखी है, उससे रिलेटेड नोट्स दे रखी है, फिर असाइनमेंट्स दे रखा है, फिर उसके बाद लाइव वेबिनार के बारे में हम लोग वहां पर डिस्कशन करते हैं, हैंड होल्डिंग करते हैं, आपको एजुकेट करते हैं। ये चैनल का मेन पर्पस है कि कितना ज़्यादा हम अपने लोगों को एजुकेट कर दें, कितना ज़्यादा शिक्षित कर दें, फिनेंशियली कितना लिटरेट करते हैं। तो इस फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोग्राम में आप लोग के सहयोग के लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूं। मैंने आपको कहा कि 180 रुपए से मार्केट 320 रुपए 340 रुपए पर ट्रेड कर रही है, इसलिए मेरा रुझान इसमें आया और मैंने सोचा आप लोगों को सजेस्ट कर दिया जाए, क्योंकि आप लोग बार बार मेरे से बोलते रहते हैं कि पेनी स्टॉक्स और मिड कैप कंपनियों के, तो इसलिए हम लोगों ने स्टॉक्स का हेल्थ चेकअप का सीरीज स्टार्ट कर दिया है। तो हेल्थ चेकअप से रिलेटेड अगर आपने अपना पोर्टफोलियो ले लिया है किसी वजह से, भाई यूट्यूब यूनिवर्सिटी इतनी बड़ी है, ज्ञान चंद लोगों की कमी तो है नहीं ना, अगर आपने किसी के कहने पर या फिर अपने खुद के बिना रिसर्च पर ले लिया है तो ले लिया है तो ठीक है, लेकिन उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। अगर आपको ऐसा लगता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सर मैंने ये स्टॉक्स जो है ले रखा है, तो इसका हेल्थ चेकअप हम लोग कर लेंगे, तो ठीक है।
तो आपने मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। अब यहाँ पर देखिए ईयर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया कि किस लिए मैंने इसको पिक किया, वो आपके सामने है, और मैंने सारे वेबसाइट्स भी बता दिए हैं कि जहाँ और ज़्यादा से ज़्यादा आप नॉलेज ले पाएंगे वो भी बता दिया है, लेकिन आपका अटेंशन ना खराब हो इसलिए मैंने वहाँ से कुछ डेटा लाकर आपके सामने रख दिया है। अब इसके प्रॉन्स देख लीजिए, इसकी अच्छाई बुराई को थोड़ा सा समझ लेते हैं कि क्यों मैंने इस कंपनी को आपके लिए निकाला है। उसका बेसिक फैक्टर तो ये है ही है, लेकिन एक कदम और आगे आपको ये चीज़ समझ आ जाएगी कि इस कंपनी को मैंने क्यों बहुत बेहतर तरीके से चुनाव किया। Company has delivered good profit growth. ये देखो, यही सब देखो, कुछ भी करो इस दुनिया का भगवान तो यही है, ये शब्द प्रॉफिट, ठीक है, ये इस दुनिया का सबसे बड़ा भगवान जो है वो है प्रॉफिट। और इसने देखिए 44% एनुअल, मतलब आप देखिए 44% से ज्यादा का प्रॉफिट ग्रोथ जो है पिछले 5 साल में दिया, और ईयर ऑन ईयर इसका ग्रोथ अच्छा है, क्योंकि अभी पीछे आपने चार्ट्स में मैंने एक साल का दिखाया था, लेकिन आप ज़्यादातर मैंने वेबसाइट्स दे रखी है, एनएसई के वेबसाइट पर जा करके आप पूरा देखिए कि एक साल में क्या किया, 3 साल में क्या किया, 5 साल में क्या किया, अभी लास्ट क्वार्टर में क्या किया, तो इस तरीके से आप पूरा निकाल लीजिए। लेकिन मैंने आपको बताया कि ओवरऑल इसका 44.9% जो है CAGR value रही है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों का जो शब्द आता है कि सर डिविडेंड क्या है, पी वैल्यू क्या है, बुक वैल्यू क्या है ना, ये सारी चीज़ों के लिए आपका मैंने कमेंट रिसीव कर लिया है। मैं इस पर पूरी पूरी एक एक वीडियो अच्छे से बना करके आपके सामने रखूंगा। Company has been maintaining a healthy dividend pay out. देखो डिविडेंड पे आउट जो है इसका 31.7%, और इस कंपनी के जितने भी और लेग्स हैं, ये कंपनी बहुत बड़ी है, ठीक है, और जितने भी इसके लेग्स हैं सारी कंपनी अपने लोगों को डिविडेंड भर भर कर दे रही है, ठीक है। डिविडेंड इन्होंने बहुत अच्छा आपको दिया है। इसमें मैंने आपको SIP वाली क्लास में बताया है कि डिविडेंड को किस तरीके से ग्रोथ डिविडेंड में देखा जाता है, किस तरीके से री इन्वेस्टमेंट डिविडेंड में देखा जाता है, तो उसका क्लास जरूर ले लीजिए अगर आपको इंटरेस्टेड है, अगर आप इसमें बेहतर नॉलेज लेना चाह रहे हैं तो। ये मैंने आप लोग को बता दिया कि भैया ये दो बहुत बड़ा फैक्टर है, इसलिए मैंने इसको चुनाव किया। ये है इसका कॉन्स। कहता है stock is trading at 3.66 times of its value, ठीक है ना। ये क्या कह रहा है कि स्टॉक जो है अपने 3.66 टाइम, तो कोई भी चीज अगर समय के साथ ग्रो कर रही है तो जाहिर सी बात है वो बुक वैल्यू से अपने ओवर। और मैंने इस चीज के लिए भी देखो मिसकॉन्सेप्शंस, बहुत सारी चीजें मार्केट में मिसकॉन्सेप्शंस में चल रही हैं कि ये कंपनी ओवर वैल्यूड है ले कि नहीं। अरे भैया एप्पल कंपनी को देखो, सदियों से वो ओवर वैल्यूड ही है और आज भी ओवर वैल्यूड है। तो भाई मिथ से बाहर निकलो, ये नहीं कि कौवा कान ले गया तो ढूंढने लग गए, ये तो बिल्कुल गलत है ना, और ऐसा ही हो ही रहा है समाज में। इसलिए मैं आप लोगों को वापस लेकर उसी कान को पकड़ करके वापस लेकर आ रहा हूं। मैं कह रहा हूं भाई क्वालिटी एजुकेशन पर अपने आप को एजुकेट करने पर समय खर्च करिए my dear. तो यहां पर बहुत सारे मिथ हैं, ओवर वैल्यूड हो जाना, बुक वैल्यू से ऊपर चले जाना, पी रेशियोज पर काम करना, मार्केट की कंडीशन एंट्री और एग्जिट पे ठीक है कि नहीं। तो सभी लोग बता रहे हैं कि मार्केट में सही टाइम क्या है एग्जिट का और सही टाइम क्या है एंट्री का। चलो एक चीज़ आप लोगों को रफली रफली बता भी देता हूँ। जैसे बहुत सारे लोगों का ये चीज़ होता है, मैं भी अपने व्यूअर्स से सुनता हूँ, समझता हूँ, लेकिन समय का थोड़ा अभाव होता है क्योंकि आप लोगों ने जिम्मेदारियां बहुत सारी दे रखी हैं। तो इसलिए आप लोग इस चीज़ को देखिए कि यहाँ पर एक शब्द आता है कि कब एंट्री लें और कब एग्जिट करें, ठीक है। ये तो एक चीज हो ही गई, ये बहुत बड़ी चीज है यूट्यूब पर एकदम दुनिया, क्योंकि कौवा कान लेके ढूंढने वालों की फौज लगी हुई है। तो उन्होंने कहा कि कब एंट्री लें, भैया ये बहुत बड़ी चीज है, कब एग्जिट लें ये बहुत बड़ी चीज है। आपको भी लग रहा है हाँ सर कब एंट्री लें ये बहुत अच्छी चीज है, कब एग्जिट करें ये भी बहुत अच्छी चीज है। मैं आप लोग को थोड़ा सा उल्टा कह रहा हूं, कब ना लें ये भी तो सीखना है, कब एंट्री ना लें, एंट्री लेना भी अपराध है, और एकदम कब सही समय पर ना बेचें, बात को समझिए, कब ना निकलें ये भी तो सीखना है ना, कब नहीं घुसें ये भी तो सीखना है, कितनी देर तक रुके रहें ये भी तो सीखना है, क्यों निकल रहे हो ये भी तो सीखना है, क्यों नहीं निकल रहे हो ये भी तो सीखना है। लेकिन आप लोगों से दो वर्ड से मतलब होता है, सही समय पर एंट्री करना, सही टाइम पर एग्जिट करना। चलो आप लोगों को ठंड के मौसम में एक गर्मी का शब्द दे देता हूं, ये सब बहकावा है। अगर कोई ये नहीं कह सकता स्टॉक मार्केट में कि क्या बेस्ट टाइम है एंट्री का और क्या बेस्ट टाइम है एग्जिट का, ठीक है। मार्केट किसी के बाप की नहीं है, मार्केट किसी किसी की नहीं है, मार्केट किसी के कहने पर नहीं चलती। मैं आप लोगों को क्या कह रहा हूं कि लर्निंग्स पर फोकस करिए, लर्निंग्स पर, ये नहीं कि what is the good time to entry, what is the good time to exit, ठीक है। एंट्री और एग्जिट कहां नहीं करना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पैसा लगाना है ये इंपॉर्टेंट तो है, पैसा नहीं लगाना है अभी ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप लोग सिर्फ एक ही चीज पर काम कर रहे होते हैं, समझ रहे होते हैं। इसलिए मैंने आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को बता दिया कि भैया मिसकॉन्सेप्शन से निकलिए, और जब तक आप एजुकेशन पर काम नहीं करेंगे तब तक आप मिसकॉन्सेप्शंस में फंसे रहेंगे। जैसे मिसकॉन्सेप्शंस में सबसे बड़ा मिसकॉन्सेप्शंस तो यही है कि भैया stock market is subject to high risk. तो भाई किसमें रिस्क नहीं है? हाँ, लेकिन मैं आप लोगों को बार बार ये कह रहा हूं, जितना आप अवेयर रहेंगे, जितना आप एजुकेटेड रहेंगे, जितना अपनी लर्निंग्स पर काम करेंगे, उतना आपके कान एक्टिव रहेंगे और आपका ब्रेन उतना ही शार्प होगा और डेटा एनालिसिस कर पाएगा। Company has low return on equity last 3 years. देखो भाई लास्ट 3 इयर्स में तो ज्यादातर कंपनियों की परफॉर्मेंस इंपैक्टेड रही थी। उसका बेसिक रीजन ही ये रहा था क्योंकि कोविड से भी देश सफर कर रहा था, दुनिया सफर कर रही थी। तो 3 साल का अगर आप रिकॉर्ड उठा के देखते हैं, अभी 2024 चल रहा है, 2023, 2022, 2021, तो 21-22 आपने देखा कि कोविड में सफर किया।
तो लगभग आप ये मानकर चलिए कि वहां का ये इंपैक्टेड था, लेकिन फिर भी कंपनी बहुत अच्छे तरीके से स्टैंड करी और फिर बाउंस बैक करी, वापस आई। Earning include of other income, other income के थ्रू इन्होंने इतना करोड़ 4293 करोड़ रुपए तो अदर इनकम्स के थ्रू बनाया। अदर इनकम्स का मतलब होता है जहां पर कंपनी ने इन्वेस्टमेंट्स किया, कंपनी ने एक्विजिशंस किया, कंपनी अपने आप को सर्वाइव करने के लिए अलग अलग तरीके से कहीं से भी अर्निंग का सोर्स खोज के लाई, तो यहां पर आप इंक्लूडिंग्स करते हैं अदर सर्विसेज, ठीक है। अब यहां पर ये वाली बात है, इस बात की वजह से मैं आप लोगों को सीरियसली कह रहा था कि मैंने इसको क्यों पिक किया और क्यों आप लोगों को एजुकेशन के पर्पस से मैंने इस वीडियो को डिजाइन किया और आपके सामने लेकर आया। इसने मेरा ध्यान खींचा, इसीलिए मैंने आपका ध्यान खींचा। FII साहब 2021 में 10%, फिर दिसंबर में क्वार्टरली देखिए फिर 11%, मार्च 22 की तो बात ही नहीं करना भैया, जैसे ही कोविड खत्म होता है फिर 11 से 57 कौन करता है मेरे भाई। अब आप समझिए कि किसी भी FIIs का, फॉरेन इन्वेस्टर्स का इतना बड़ा रुझान कि भैया मार्च दिसंबर 2021 में कह रहे हो कि भैया मैं 11% का इन्वेस्टमेंट रोल है, और जून 2022 में ही आप 9.98% पर है, और अचानक से जैसा ही अगला क्वार्टर रिजल्ट आता है तो 57% पर आप चले जाते हो। और फिर उसके बाद देखिए कि 57 55 55 57 का इन्होंने एक आराम से सस्टेनेबिलिटी रखी है, पावरफुल सस्टेनेबिलिटी रखी है। यहाँ पे एक फ्यूचर सेट के साथ अपने आप को यहां पर बनाया हुआ है। देखिए 57 56 54 54 54 54 बनाया हुआ रखा हुआ है। इसका मतलब यह है कि इन्होंने अपने आप का एक इसमें जो रुझान रखा हुआ है वो और लोगों को मोटिवेट करता है। लेकिन एक बात और यहां समझो, मैं बार बार कह रहा हूं, डेटा का मतलब 10 मिनट में करोड़पति बनने वाला, 500 रुपए लगा करोड़पति बनने वाला, 15 मिनट में वीडियो देख के पेनी स्टॉक्स में लगा के, ये सब बकवास भरी बात है। अगर इसमें आप उलझे तो गए। जैसे अभी एक ही उदाहरण देख लो, मैंने आपको बताया कि FIIs ने यहां पर देखो क्या किया, ठीक है ना। अब FIIs ने देखो यहां पे क्या किया, 57 54 एकदम बढ़िया होल्ड किया हुआ है। लेकिन अभी आज 2 दिन 4 दिन पहले की घटना देखो, मैंने 17 जनवरी को जितने लोगों ने वीडियो देखा होगा, मैंने बैंक Nifty और Nifty में ट्रेड के लिए आपको एजुकेशन के पर्पज से वीडियो बनाया और साफ साफ लिखा कि 2.5 महीने का अगर ट्रैक रिकॉर्ड आप देखते हैं तो मार्केट ने किसी भी प्रकार से जीरो टू हीरो के लिए ट्रेड, एक्सपायरी के लिए ट्रेड नहीं किया है। लेकिन इस बार शॉर्ट सेलिंग दिखाई दे रही है, पैटर्न्स बन रहे हैं। इस बार 110% आपको शॉर्ट सेलिंग देखने को मिल सकती है, वन साइडेड मूव देखने को मिल सकती है। और सरस्वती जी के आशीर्वाद से जितने लोगों ने बैंक Nifty को देखा, बैंक Nifty पूरी तरह से क्रैश करी, ठीक है ना, 2000 अंक नीचे गिरी, ठीक है। अब इसके पीछे रीजन बैंक Nifty का कमजोर होना नहीं था, HDFC ने अपने आप को प्रॉफिट दिया, क्वार्टरली रिजल्ट्स में उसने प्रॉफिट दिखाया, उसने अच्छा सिनेरियो पेश किया, लेकिन उसके बावजूद भी FIIs ने हजारों करोड़ों रुपए की शॉर्ट सेलिंग कर दी, सेलिंग कर दी, प्रॉफिट बुक कर लिया और 8% की शार्प सेलिंग, 8% का इंपैक्ट निगेटिवली किसको देखने को मिला? HDFC को। और वह बैंक Nifty में एक मेजर रोल प्ले करती है। आप लोग क्या करते हैं, बैंक Nifty में एक लेवल्स ले लिए, लेवल्स लेने के बाद काम करना शुरू करते हैं, टिप सेलिंग्स में फंस जाते हैं। बंद करो यार ये बकवास भरी बातें। पैसा आपका बहुत कीमती है, समय बहुत कीमती है, और ट्रेडिंग स्टॉक इंट्राडे में आने का मतलब यह है दिल की धड़कनों को भी आपके तेजी से ग्राफ में ऊपर नीचे लेकर के जाती है ना। तो आप चीजों को समझिए कि अगर बैंक Nifty में जा रहे हो तो आपको अल्टीमेटली ये तो पता होना चाहिए कि कितने बैंक्स का क्या डिपेंडेंसी है बैंक Nifty पर। तो बैंक Nifty पे HDFC ने सारी चीजें प्रॉफिट दिखाई। देखो उनका क्वार्टर रिजल्ट्स क्या था, एकदम बेहतर था। वहां पे FIIs का रोल क्या था, एकदम बहुत बेहतर था। लेकिन उसके बावजूद भी जो इंपैक्ट आपको देखने को मिला उस शब्द का काम था FIIs। तो अब देखो मैं अपनी ही चीजों को कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा हूं। क्यों कर रहा हूं? क्योंकि एक टीचर का काम है दोनों एक्सपर्ट्स पर बात करना, दोनों आयाम पर बात करना, पॉजिटिव भी बोलना तो निगेटिव भी बोलना, ठीक है ना। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उन टीचर्स में से नहीं हूं कि 42 डिग्री सेंटीग्रेड 44 डिग्री सेंटीग्रेड बाहर तापमान है, धूप से जल रहा है और मैं काला चश्मा लगवा के कहूं कि चारों ओर तो एकदम बहुत सुकून है। ये गलत एटीट्यूड है। तो मैंने आपको दोनों एक्सपर्ट बताया कि जब तक आप लर्निंग्स पर खर्च नहीं करेंगे, पेन पेंसिल्स उठाकर रिसर्च नहीं करेंगे, तब तक आप समस्याओं में रहेंगे। लेकिन यहां पर लगातार FIIs ने एक अच्छी होल्डिंग्स करके रखी है। DIIs, मैं आपको क्यों यहां पर ज्यादा सीरियस हुआ, क्योंकि DIIs ने भी सेम, म्यूचुअल फंड ने भी सेम, अदर इन्वेस्टर्स ने भी सेम, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स ने भी सेम यही रोल किया, 6%, 7%, 8%, 9%, 13%, 15%। देखिए कैसे उन्होंने अपने रुझान को बढ़ाया है। और DIIs का मतलब डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स होते हैं, अपने यहाँ के म्यूचुअल फंड, अपने यहाँ के कैपिटल इन्वेस्टर्स होते हैं, तो उन्होंने अपने आप का रुझान बहुत बेहतर बनाया है। और ये जो पब्लिक है ये तो जान रहे हैं कि लगातार जैसे ही ये उस तरीके से एजुकेटेड नहीं होती, फंडामेंटली उस चीज़ को नहीं समझ रही होती, रिटेलर्स होते हैं बेचारे, इनको उस चीज़ का ज्ञान भी नहीं होता कि कब तक रखना है, नहीं रखना है, लॉन्ग टर्म्स पर रखना है, बेच देना, सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा ज्ञान नहीं होता। ये कहीं ना कहीं अपने तो होता है ना कि इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजीज नहीं होती हैं, ये किसी भी फाइनेंशियल एडवाइजर्स से नहीं बातचीत कर रहे होते हैं, तो इनको बेचारों को चीज़ समझ नहीं आती, तो ये मार्केट के सेंटिमेंट्स के हिसाब से घूम रहे होते हैं। फिर अचानक से देखिए 81 81 83 33 33 घूमते हुए बेचारे 27% पर आ गए, तो पब्लिक ने अपना पैसा यहाँ पर लॉस किया है, ठीक है। और अदर्स लोगों ने भी मार्केट से कम हुआ। लेकिन मेन हमारा जो आज का यहाँ रोल था वो DII। देखो पब्लिक का मैटर इसलिए नहीं करता, रिटेलर्स का मैटर इसलिए नहीं करता क्योंकि अचानक से सेंटिमेंट जब अच्छे हो रहे होते हैं तो पब्लिक वहां पर इंटरेस्ट के साथ रिटेलर्स एंट्री मारते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बेहतर सिम्टम्स आया था, जो सबसे बेहतर आया था वो FIIs और DIIs का रोल आया था, जिसमें सबसे ज्यादा म्यूचुअल फंड का रोल आया। इसके लिए मैंने इस कंपनी को पिक किया और आप लोगों को एजुकेशन के पर्पज से इस वीडियो को समझाया, ठीक है। बाकी मैंने बताया है कि ये तो मैंने बेसिक्स डेटा निकाल लिया है जिससे के लिए आपके सामने सारी चीजें क्लियर रहे। लेकिन मैं आपको ये भी सजेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज सारी वेबसाइट जो मैंने बोला है उस पर जाकर एक अच्छा रिसर्च करिए, एक अच्छा मंथन करिए। कोई चीज समझ कम आती है या उसको और आपको समझना है तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। जब asthana trading skool मैं आप लोग के साथ खड़ा हूं आप लोगों को हैंड होल्डिंग कराने के लिए, तो आपको इधर उधर परेशान होने की आवश्यकता ही नहीं है। यह था सबसे बड़ा रुझान जो कि किसी भी कंपनी का माई बाप होता है। देखो भैया, सेल्स और एक्सपेंस मैंने आप लोग को बताया कि सेल्स और एक्सपेंस का मतलब होता है कि भाई तुमने कितना बेचा, कितना खर्च किया। तो ओवरऑल ये सारा डेटा तो आपके सामने लिखा ही है भैया, ठीक है। डिप्रेशिएशन क्या है, इंटरेस्ट रेट क्या है, अदर इनकम्स में कैसे इन्होंने पैसा कमाया, ठीक है, ये सारी चीजें तो आपके सामने लिखी है। लेकिन मैं कह रहा हूं सीधा सीधा आप यहां पे इस शब्द पे क्यों नहीं आते हैं, that is profit. अगर भाई कितना में बनाए, कितने में बेचे, कितना में मार्केटिंग किए, कितने में सेल्स किए, कितना ऑपरेशन का कॉस्ट आया, ये सारा कॉस्ट वॉस्ट सब मिला के अल्टीमेटली लास्ट में तो भगवान आ ही जाते हैं ना, नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट क्या हुआ? तो देखिए कंपनी का प्रॉफिट देखिए सितंबर 2020 में 371, फिर उसके बाद सितंबर 2021 में देखिए 506, फिर उसके बाद मार्च फाइनेंशियल ईयर्स को समझिए 632, फिर जून, फिर दिसंबर 2022 को देखिए 1052, अभी सितंबर 2023 का देखिए कि 1017 पर चल रही है। अभी फाइनेंशियल ईयर आपके सामने खड़ा हुआ है 2024 का, वो अभी आपको बताएंगे कि अभी उनकी बैलेंस शीट्स में क्या काम हो रहा है। तो लगातार कोई भी कंपनी 371 से 1000 करोड़ के प्रॉफिट्स में आ रही है, तो ये मुझे बताने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है कि इसने सस्टेन तरीके से अपने प्रॉफिट को दिया है, अपने प्रॉफिट को बुक किया है। ये ऐसी कंपनी है my dear जिसने आपको पावर दिया है, पावर, ताकत दिया है, और यह पावर के सेक्टर में काम भी करती है। फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए मैं किस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है। यह कंपनी पावर के सेक्टर में काम कर रही है और आने वाले टाइम में पावर इंडस्ट्रीज में, एनर्जी की इंडस्ट्रीज में इसने एक अच्छा रोल भी तैयार कर रखा है और एक अच्छा फ्यूचर प्लान भी इनके हाथ में है और अच्छी अच्छी डील्स के साथ भी ये अच्छा काम कर रही हैं। तो आप लोग मुझे बताइए कि मैं किस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूं और इसका नाम बहुत बड़ा है। तो मैं आप लोगों के सामने ये शब्द आ गया टाटा पावर। टाटा पावर बहुत बेहतर तरीके से अब तक के अपने पूरे सिनेरियो में आपके सामने मैंने आप लोगों को बता दिया है। यदि आप चाहें तो इसको SIP के थ्रू भी काम कर सकते हैं, इसमें चाहें तो आप लमसम भी कर सकते हैं। एनर्जी के सेक्टर्स में टाटा पावर का अच्छा रोल है। टाटा पावर के साथ साथ जब आप रिसर्च करिएगा तो वहां पे अडानी पावर का भी नाम जुड़ रहा है। तो मैं जल्दी ही आपको अडानी पावर पर भी एक वीडियो बना करके दूंगा कि अडानी पावर और टाटा पावर के साथ कैसे एनर्जी के सेक्टर्स में, साथ ही साथ सुझाव के रूप में। अब ये नहीं कि वीडियो अंत होने वाली है तो आप लोगों के दिमाग में चल रहा है कि स्विच करते हैं। देखो भैया, अंतिम के सेकंड्स में भी काम की बात हो सकती है। और वैसे भी अगर आप किसी चीज को कर रहे हैं तो एक एटीट्यूड डेवलप करिए, जीरो से फाइनल। अधूरा ज्ञान दुनिया का सबसे खतरनाक ज्ञान होता है my dear, ठीक है। समय खर्च करिए, पढ़ाई पर अपना समय पूरी तरह से खर्च करिए। टाटा पावर के साथ मैंने अडानी पावर बोला, साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बोला कि जब भी आप अपना पोर्टफोलियो डिजाइन करिए तो उसको डाइवर्सिफिकेशंस में करिए। डाइवर्सिफिकेशन का मतलब अगर आपके पास 1 लाख रुपए हैं तो उस 1 लाख रुपए को एक ही इंडस्ट्री, एक ही सेक्टर्स में ना डालकर आप उसको डाइवर्सिफाई कर दीजिए। जब आप डाइवर्सिफाई कर देते हैं तो सेक्टर्स के इंप्रूवमेंट में भी आपके पोर्टफोलियो एक कलरफुल, एक अच्छी हेल्दी रहता है। साथ ही साथ अगर आपको SIP, mutual fund, stock market, trading या जितनी भी क्लासेस आपको पढ़नी है तो asthana trading skool का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में my dear app की लिंक है, आप उसे क्लिक कर लीजिए और साथ ही साथ जुड़ जाइए, जहां पर हम लोग हैंड होल्डिंग के साथ आपको वीडियो के फॉर्मेट में, फिर उसके बाद उससे रिलेटेड स्टडी मटेरियल, फिर उससे रिलेटेड आपका असाइनमेंट्स और फिर उसके बाद लाइव वेबिनार हम लोग लेकर के इस stock market financial literacy programme का हिस्सा बने और अपने साथ साथ और लोगों को भी एजुकेट कर पाएँ, शिक्षित कर पाएँ। क्योंकि मेरी मुहिम है कि अगर आप शिक्षित हो गए, आपके घर की एक महिला शिक्षित हो गई, तो वह पूरा घर शिक्षित हो जाता है। तो इसी उम्मीद के साथ आप सभी लोग खुश रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और लगातार ऊर्जावान रहिए। अपने पैसे का ख्याल रखिए और अपने ख्याल का भी ख्याल रखिए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं Ashutosh Asthana signing out. God bless you.